हेलो एवरीवन, मैं डिवाइन फेमिनिन आपके लिए आपके पार्टनर की करंट एनर्जी लेकर आई हूँ। तो हो सकता है डीएफडीएम अपनी एनर्जी के अकॉर्डिंग देखेगा, हो सकता है आपको बहुत ही ज़्यादा इरिटेशन फील हो रही है, हो सकता है आप फियर से ऑपरेट कर रहे हो, अचानक से आपको फियर से ऑपरेट करना पड़ रहा है। तो ये फियर जो है एक लॉस्ट ऑफ जो आपके डीएम की एनर्जी थी जो चल रही थी, आपको खोने से डर रहे हैं, ठीक है। दूसरा आपको एक सोसाइटी फियर हो सकता है, डीएफडीएम आप मैरिड हो और आपने काफ़ी टाइम से आप जर्नी में हो और आप सोच रहे हो भी, आप हो सकता है कि लास्ट मोमेंट में हो उस टाइम, मतलब कि आपका परमानेंट यूनियन होने वाला हो या हो भी चुका हो, क्योंकि लाइफ रुकती नहीं है, कर्मा रुकते नहीं है। तो परमानेंट यूनियन होने के बाद भी आपका एक लाइफ ऐसा टाइम आ चुका है कि अब आपको ना एक लाइफ से रिलेटेड सिस्टम, जिसे हम कहते हैं ना कि आ, हम लोग एक जब हमारी लाइफ में ना एक टाइम ऐसा आता है कि अब हमें मैरिज करने का, मतलब कि हम डिवाइन अगर हमें डेस्टिनी में लिखा है ना कि आपके पार्टनर के साथ मैरिज होनी है, तो वो किसी भी एज में होगी। वो चीज़ जो आप कभी चाहते थे कि मैं मेहनत कर रहा हूँ, मैं स्ट्रगल कर रहा हूँ, लेकिन आपने शायद खुद से उस चीज़ को ना एज अ मैरिज आपके ड्रीम है अपने पार्टनर के साथ, लेकिन उसको सक्सेस होते हुए देखना भी चाहते थे, लेकिन वो जब टाइम आपके पास आने वाला है ना, उस चीज़ का फियर अचानक से आपके अंदर फीड हो गया है। आप चाहते हैं कि वो रिलीज़ हो जाए, क्योंकि कहीं से आपको हो सकता है कुछ ना कुछ ऐसा क्लू मिला है जिससे आपको हंड्रेड परसेंट हो सकता है ड्रीम में आपको मैरिज से रिलेटेड आपके पार्टनर के साथ मैरिज होनी, ऐसे इंडिकेशन दे दी गया हो, या आपको पता लगा हो कि आपकी सेकंड मैरिज पॉसिबल है। तो कहीं ना कहीं आप इस टाइम सोसाइटी के बारे में ज़्यादा थॉट क्रिएट करते हुए अपनी लाइफ को जो आपने अभी तक इतना एक जर्नी को लेके आपने अभी तक बैलेंस करते हुए आ रहे थे कि थ्री डी और फाइव डी को बैलेंस करके चलूँगा, लेकिन डिवाइन जो आपको एक गिफ्ट देना चाहता था कि आपकी लाइफ में कि आपकी इन इन पर आपके डीएम के साथ ही आपको मिल जाएगा, सिर्फ और थोड़ी सी दूरी। अगर ऐसी सिचुएशन आपकी लाइफ में आई है और आपको डिसीज़न लेना पड़ गया है और आपने क्या किया है वहाँ से अब आपका मन कर रहा है कि मैं आ, मैं शादी नहीं करना चाहता, मेरे दिल के अंदर मतलब कि वो फियर बैठ गया है, सोसाइटी फियर आ गया। सेकंड आपका, आप चाहते हैं शादी करना लेकिन आप सोसाइटी फेयर करके आप ज़्यादा सोसाइटी की तरफ सोच रहे हैं और चाहते हैं कि मैं अब इनके साथ थोड़ा बैक स्टेप कर लूँ, क्योंकि आपको अंदर से फेयर लग रहा है।
वो फियर मतलब आपको आ, क्योंकि कुछ सिचुएशन ऐसी होती है कि इंसान सोचने में मजबूर हो जाता है कि सोसाइटी हमें तो नहीं अपनाएगी, लेकिन ये तो एक इल्यूज़न है है ना। लेकिन इंसान जब सोचता है तो बहुत कुछ सोच लेता है कि मेरे, मैं, मेरी एज भी हो गई, मेरे बच्चे बड़े हो गए हैं, अब उनके बारे में सोचा जाए, या अब अगर मेरी डेस्टिनी मुझे वहाँ तक पहुँचा रही है, मैंने सब कुछ कर लिया, परमानेंट यूनियन भी हो गया, अब उसके बाद का जो एक सिस्टम है जो डिवाइन तुम्हें देना चाहता है, लेकिन अब आपका मन उसे एक्सेप्ट नहीं कर पा रहा है किसी भी तरीके से। आप चाहते भी थे, आपकी विश थी कि आपके पार्टनर के साथ आपकी मैरिज हो, अब इसी जन्म में क्लियर करके जाए, लेकिन वो जो फेयर आपके मन में अचानक से बना है ना, वो आपकी कहीं ना कहीं पार्टनर की एनर्जी भी है, जो कि इस टाइम हो सकता है थर्ड पार्टी के साथ उनकी कहीं मैरिज फिक्स हुई हो, चाहे वो हो सकता है मैरिड भी हो अनमैरिड भी हो। अगर वो मैरिड हैं तो वो उनके साथ अपना रिलेशनशिप ख़त्म करने के बारे में सोच रहे हैं, आपके साथ करने की सोच रहे हैं। और ये भी हो सकता है कि आपका जो पार्टनर अनमैरिड है और वो ये सोच रहा है कि मुझे अब जहाँ पे हो सकता है उनकी शादी का कमिटमेंट दिया हो या शादी होने वाली हो, तो वहाँ से वो रिश्ता तोड़ने के बारे में भी सोच रहे हैं। तो दोनों कंडीशन ऐसी बन गई है कि डीएम का इस टाइम माइंडसेट ऐसा हो रहा है कि वो भाग रहे हैं लेकिन वो आपकी तरफ आ रहे हैं, और आपका मन ऐसा हो रहा है कि अब आप रन करना अपने पार्टनर से शुरू हो गए हो कि भाई मेरे को अपने आप थ्री डी वर्ड से ऑपरेट करने लगे, अचानक से आपका माइंड सोसाइटी फेयर की तरफ बढ़ गया है, जबकि आप बैलेंस्ड हो, सब कुछ है, लेकिन वो जो सोसाइटी फेयर जो आपके डीएम का होता था वो आज आपका फेयर बन चुका है। तो अगर ऐसी कोई प्रॉब्लम आ रही है लाइफ में तो आप डीएनए एक्टिवेशन को बढ़ा दें ताकि आप बैलेंस कर पाएँ। जो बैलेंस कर सकते हैं वो बैलेंस करें, क्योंकि कुछ पॉसिबिलिटी होती है जिनकी डेस्टिनी में अगर मैरिज लिखी तो उसे कोई टाल नहीं सकता, चाहे उनके लिए अगर कोई है तो अभी से टेंशन मत लें, जो होगा वक्त पे छोड़ें, जो होगा डिवाइन अपने आप कराएगा, जैसे होगा जो लिखा होगा वही होगा जो हम डेस्टिनी में लिख चुके हैं। तो अभी से उस चीज़ को फेयर को let go करें, पॉजिटिव कोशिश करें, डीएनए एक्टिवेशन को बढ़ा दें अपना, ठीक है। माइंडसेट ऐसा बना दें कि क्योंकि वो हमारा ही पार्ट है, अगर डिवाइन ने हमारी लाइफ में लिखा है तो हम इसे एक्सेप्ट करेंगे। हमारी लाइफ में चाहे दुख हो, नेगेटिव हो, अच्छा हो, जो भी हो, हम हर चीज़ को एक्सेप्ट करते हैं। तो अभी हमें किसी चीज़ से रन नहीं करना, क्योंकि फ्यूचर का नहीं पता कब फ्यूचर आएगा, लेकिन उससे पहले ही अगर हम रन कर रहे हैं और उस चीज़ से भाग रहे हैं तो उस चीज़ को हम रोक सकते हैं। अपना माइंडसेट बना के हमें पॉजिटिव होके डीएनए एक्टिवेशन को बढ़ाना है। तो ये चीज़ों को थोड़ा सा ध्यान रखिए। और इरिटेशन आपको इसीलिए फील हो रही है क्योंकि आप हो सकता है अपने डीएम से इरिटेट कर रहे हो, आप नहीं चाहते कि उनसे बात करूं, नहीं चाहते कि उनके साथ शादी की बात की जाए, आप खुद से रन करना शुरू हो गए हैं।
तो उस चीज़ को रोकिए, पॉजिटिव होइए, क्योंकि ये पॉसिबल नहीं है। तो आपने लेकर इतनी मेहनत की और आगे बढ़ चुके हैं, तो अब ये मत सोचिए कि एक पॉइंट पे आके ये चीज़ को मैं let go कर दूँ। तो बहुत ज़रूरी है, फियर की वजह से अपनी जर्नी को स्टक मत कीजिए, आगे ग्रोथ कीजिए और बैलेंस करते हुए चलिए। जब तक बैलेंस हो रहा है हो रहा है, जो होगा वो डिवाइन पे सरेंडर कीजिए, जो होगा डिवाइन अपने आप ठीक करेगा। जो हमारी लाइफ में लिखा, किस्मत में लिखा, वो ही मिलना है। तो अभी तक की यही अपडेट। तो जैसे कोई न्यू अपडेट मिलेगी मैं फिर से आपके सामने हाजिर हूँ।